Hello everyone, welcome to Embibe. स्वागत है आप सभी का इस पर्टिकुलर सेशन में। आप सभी के मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि SBI Clerk Mains 2022 और 23 एग्जाम के लिए हमें लगभग कितने महीने की Current Affairs को रीड करना है या कितने महीने की Current Affairs को याद करना है जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये सवाल आना लाजमी है क्योंकि Current Affairs एक बहुत ही अच्छा स्कोरिंग, अ, सेक्शन होता है आपके एग्जाम में, जहां पर आप क्वेश्चंस को रीड करके कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपके मन में अगर ये दुविधा है तो उस दुविधा को आज हम दूर करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, जहां पर हम देखेंगे कि लगभग कितने महीने की Current Affairs एग्जाम के लिए SBI Clerk Mains के लिए इंपॉर्टेंट है और उस Current Affairs के पार्ट में से आपको किस सेक्शन पर कितना फोकस करना है, किन टॉपिक्स पर ज्यादा ध्यान देना है, किस तरीके के क्वेश्चंस पुट अप होते हैं जिनको आपको कवर अप करना है। तो ये पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को मिलेगी। फटाफट से इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा, do like this session everyone, और सेशन की लिंक को एक बार फटाफट से शेयर कर दीजिएगा। जब भी कोई स्टूडेंट्स मेंस एग्जामिनेशन में जाता है तो Current Affairs या यूं कहें कि जनरल अवेयरनेस का जो सेक्शन है वो मेंस के लिए ऐड हो जाता है। तो वहां पर एक सबसे बड़ा सवाल आता है कि अगर हम Current Affairs कवर कर रहे हैं तो लगभग कितने महीने की Current Affairs को कवर करना है। तो अगर इसकी बात मैं यहां पर आप सभी के साथ करूं तो आपको लगभग ओवरऑल अगर मैं बात यहां पर करूं तो लगभग छह महीने की Current Affairs आपको यहां पर कवर अप करनी है, Last Six Month. ठीक है, अब ये Last Six Month आपको कब से काउंट करना है? बहुत ही सिंपल सा इसका फॉर्मूला है कि जिस मंथ में आपका एग्जाम यहां पर हो रहा है, जिस भी महीने में आपका एग्जाम है, मैं आगे के लिए भी आपको यहां पर बता रहा हूं फॉर बैंकिंग एग्जामिनेशन, जिस भी मंथ में आपका एग्जाम यहां पर हो रहा है उस मंथ से आपको पीछे के यानी कि वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, आपको इस तरीके से चीजों को काउंट यहां पर करना है आगे के लिए भी। जिस भी मंथ में आपका एग्जाम है उस महीने से पहले के छह महीनों की Current Affairs, ये आपकी यूनिवर्स होगी, ये आपका सिलेबस होगा Current Affairs के लिए। आपको इतने समय की Current Affairs को अच्छे से रिवाइज करना है। अच्छा, Last Six Month Current Affairs क्या पूरी की पूरी, अ, इंपॉर्टेंट है या इन छह महीनों में से कुछ महीनों पर हमें ज्यादा विशेष फोकस करने की आवश्यकता है? तो आपको जो सबसे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है इन Last Six Month, कवर तो हमें Last Six Month Current Affairs करनी है, लेकिन Last Six Month में से हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो लास्ट थ्री मंथ्स की Current Affairs पर रहेगा, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी कि जितने भी क्वेश्चंस Current Affairs से पूछे जाएंगे उसमें से पचास परसेंट क्वेश्चन अकेले, पचास से साठ परसेंट क्वेश्चन अकेले लास्ट थ्री मंथ से आपके यहां पर बनेंगे।
यानी कि जिस भी मंथ में एग्जाम है उससे पहले के लास्ट थ्री मंथ, यहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन 60 से 70% क्वेश्चन यहीं से बनते हैं। तो अगर आपके पास समय की कमी है तो आप शुरुआत यहां से ही करेंगे कि आपको सबसे पहले लास्ट थ्री मंथ की Current Affairs को कवर करना है अच्छे से, मेन फोकस आपका वो रहेगा, ठीक है। और जिसमें से भी अगर मैं बात करूं लेजर फोकस, वो रहेगा लास्ट मंथ की Current Affairs. अगर आपका एग्जाम जनवरी मंथ में है तो फिर दिसंबर मंथ कंप्लीट ये आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहां से देखने को मिलेंगे, ये अनुमान है। प्रीवियस ईयर जितने भी एग्जाम्स आपके यहां पर हुए हैं उनके आधार पर अगर हम देखें तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपका जो तरीका होना चाहिए रिवीजन का Current Affairs वो ये कि सबसे पहले हम जाएंगे जिस मंथ में एग्जाम है उससे पहले के लास्ट मंथ की Current Affairs को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। उसके बाद ये आपने प्रिपेयर कर लिया तो लास्ट मंथ हो गया, तो लास्ट सेकंड लास्ट मंथ और थर्ड यानी कि लास्ट थ्री मंथ की Current Affairs, ये आपका सबसे कोर पार्ट होगा। और इतना कवर करने के बाद आप रिमेनिंग थ्री मंथ्स यानी कि फिर हो गए टोटल छह मंथ। इस तरीके की अप्रोच के साथ जाना है। लास्ट मंथ पहले कवर करेंगे, फिर रिमेनिंग जो दो महीने बचेंगे यानी कि ओवरऑल लास्ट थ्री मंथ, इस तरीके से आपको Current Affairs को कवर करना है। ये अप्रोच आपको यहाँ पर अपनानी है। आगे बात करते हैं, तो ये तो हमने देखा कि कितने महीने की Current Affairs Important है और क्या अप्रोच हमें यहाँ पर लेनी है Current Affairs को लर्न करने की। लेकिन जब हम Current Affairs को लर्न कर रहे होंगे तो फोकस एरिया आपका यहाँ पर क्या रहने वाला है, किन न्यूज़ पर हमें विशेष ध्यान देने की जरूरत है, तो सबसे ज्यादा फोकस आपका नेशनल न्यूज़ पर रहेगा, राष्ट्रीय स्तर की खबरें, आरबीआई से रिलेटेड न्यूज़, इन पर ध्यान दीजिएगा, फोकस रखिएगा। आरबीआई से जुड़ी हुई कोई भी खबर, न्यूज़, Current Affairs, वहां से क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछता है, ठीक है। जीडीपी रिलेटेड अपडेट्स हो, इकोनॉमी से संबंधित कोई न्यूज़ हो, एमओयूज यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, कोई एग्रीमेंट साइन हुआ हो, एमओयू साइन हुआ हो वो, या फिर कंट्रीज के बीच में एग्रीमेंट्स हुए हो यानी कि business related news. Climate change एक बड़ा मुद्दा है, इससे संबंधित जो भी इनिशिएटिव्स लिए गए हैं उससे रिलेटेड, और बैंकों से संबंधित न्यूज़ कि किस बैंक ने किसके साथ एग्रीमेंट किया, किस बैंक ने किस सेलिब्रिटी को ब्रांड एम्बेसडर बनाया, किस बैंक ने कौन सी नई एप्लीकेशन को लॉन्च किया, कौन सा नया पोर्टल लॉन्च किया, कौन सा नया इनिशिएटिव लॉन्च किया, एक्सेट्रा। तो ये आपका फोकस एरिया यहाँ पर रहने वाला है। आगे बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये याद दिला दूं कि आप अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन SBI PO और क्लर्क इन सभी की तैयारी के लिए आप डेली बेसिस पर इस शेड्यूल को फॉलो कर सकते हैं, जहां पर सुबह सात बजे द हिंदू एडिटोरियल और दस बजे इंग्लिश सब्जेक्ट की क्लास होती है, ताकि आप अपनी इंग्लिश को इंप्रूव कर पाएं। डेली Current Affairs, ताकि आप डेली बेसिस पर Current Affairs से अपडेटेड रहें, और Current Affairs रिवीजन के लिए जीके टॉर्नेडो हफ्ते में दो दिन, थर्सडे और फ्राइडे दोपहर दो बजे, ठीक है। मैथ्स के लिए सुबह नौ बजे और रीजनिंग के लिए सुबह ग्यारह बजे, ये सभी सब्जेक्ट्स की क्लासेस आपकी रन होती हैं, तो आप इन सभी सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कर पाएंगे। डीप रिवीजन, डीप रिवीजन का क्या मतलब है कि ठीक है, हाँ हमें इतना पता चल गया कि हमें किन किन टॉपिक्स पर नजर रखना है, लेकिन डीप रिवीजन क्योंकि यहाँ से कई बार स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बन जाते हैं, या सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस जो देखने को मिलते हैं वो इन टॉपिक्स पर होते हैं। तो डीप रिवीजन का मतलब कि उस न्यूज़ से संबंधित सारी की सारी इंफॉर्मेशन को अच्छे से आपको इनटेक करना है, ठीक है। जैसे कि टॉप फाइव कंट्रीज पर ध्यान देंगे, अगर कोई भी इंडेक्स और रैंकिंग से रिलेटेड न्यूज़ है, बहुत सारे इंडेक्स और रैंकिंग से रिलेटेड न्यूज़ आपकी बनती हैं, तरह तरह के इंडेक्स जारी होते हैं पूरे साल में, तो जितनी भी इंडेक्स और रैंकिंग से रिलेटेड न्यूज़ आपकी यहाँ पर होंगी उस पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि उस इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या रही, सबसे पहली चीज़ इंडिया किस पोजीशन पर है, टोटल कितने कंट्रीज आपके इस इंडेक्स में है, इस इंडेक्स को जारी करने वाले ऑर्गेनाइजेशन का क्या नाम है कि ये इंडेक्स किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज किया है, फिर उसमें से टॉप कंट्री कौन है, यानी कि टॉप पोजीशन पर कौन सा कंट्री कहा रहा नंबर वन पोजीशन पर, और फिर टॉप फाइव कंट्रीज। इतना आपको करना ही करना है। सरकारी योजनाओं से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। जो भी लेटेस्ट गवर्नमेंट स्कीम्स होती हैं, चाहे वो नेशनल यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम हो, चाहे फिर वो स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम हो, तो जो भी सरकारी योजनाएँ होती हैं वहां से क्वेश्चन बनते हैं। सरकारी योजना का नाम, सरकारी योजना किससे रिलेटेड है, स्कीम किससे रिलेटेड है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, स्कीम के लिए कितना फंड रेज किया गया है, कहाँ लॉन्च किया गया है, वगैरह वगैरह, ठीक है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस अधिकतर पीओ एग्जामिनेशंस में देखने को मिलते हैं, लेकिन कई बार क्लर्क में एक दो क्वेश्चन आपको मिल भी सकते हैं। तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस सॉल्व करने के लिए आपको डीप रिवीजन करने की जरूरत होगी, यानी कि आपको किसी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ से संबंधित सारे के सारे फैक्ट्स अगर पता होंगे तब जाकर आप statement based type question complete कर पाएंगे, ठीक है। बैंक रिलेटेड न्यूज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस करना है अगर आप एसबीआई मेंस एग्जाम में जा रहे हैं तो बैंकों से संबंधित जो भी न्यूज़ होगी उन पर ध्यान रखिएगा। अदर पार्ट की बात करें तो अदर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई स्कीम हो सकती है तो उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। बुक्स एंड ऑथर्स, एक नंबर पर सीधा सीधा किताब और उसके लेखक पूछे जाते हैं, तो Last Six Months में जितनी भी लेटेस्ट बुक्स आपकी रिलीज हुई हैं आप उन्हें एक टेबल फॉर्मेट में बना सकते हैं और उनको याद कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट अवार्ड्स, ठीक है, स्पोर्ट्स रिलेटेड न्यूज़ आपकी रहेंगी, ऑबिचुरी, हमारे देश में अगर किसी महान पर्सनैलिटी का निधन हुआ है या इंटरनेशनली किसी महान पर्सनैलिटी का निधन हुआ है, लाइक महान फुटबॉलर पेले, हाल ही में इनकी डेथ हो गई है, ठीक है। अपॉइंटमेंट, ये राष्ट्रीय स्तर के अपॉइंटमेंट भी हो सकते हैं कि हमारे देश में अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस में, कंपनियों में, बैंक में, ठीक है, अपॉइंटमेंट हुआ हो, या इंटरनेशनल लेवल पर कोई अपॉइंटमेंट हो, World Bank, IMF, WHO etcetera. Budget और टैक्सेस से संबंधित चीज़ें इंपॉर्टेंट बनेगी, और मिलिट्री एक्सरसाइज जिसमें एयर एक्सरसाइज भी शामिल है, Important exercises, navy exercise, Indian air force exercise, army exercise, इन सब पर ध्यान रखिएगा जब आप Current Affairs का रिवीजन करेंगे।
ओके, आगे बात करते हैं। देखो, Current Affairs को अगर आप अच्छे से कंप्लीट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि Current Affairs यानी कि जो जनरल अवेयरनेस का पार्ट है एग्जाम में, उसमें मेरे क्वेश्चंस, मेरे जो नंबर्स हैं वो काफ़ी अच्छे आए, तो पहली चीज़ कि आपको Current Affairs को बोझ मानना बंद करना होगा। मतलब आप ये मत लेके चलिए कि Current Affairs तो यार बोझ है, मुझे जैसे तैसे करके Current Affairs याद करनी है ताकि मेरा एग्जाम क्रैक हो जाए, बस। तो जब आप इस अप्रोच से जाएंगे कि बस मुझे एग्जाम क्रैक करना है इसीलिए Current Affairs याद करना है, तो ये फिर बोझ लगेगा, है ना। आप Current Affairs को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं और आप ऐसा भी कर सकते हैं, अगर आप सच में Current Affairs में अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं, अच्छा स्कोर हासिल करना चाहते हैं, अच्छे नंबर्स हासिल करना चाहते हैं, तो आप उसे Current Affairs को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए। अपने जीवन का हिस्सा बनाने का क्या मतलब है, अपनी डेली लाइफ का हिस्सा बनाने का क्या मतलब है? मान लेते हैं कि आपने कोई नए इनिशिएटिव के बारे में सुना, ठीक है, आपने क्रिकेट से रिलेटेड कोई न्यूज़ देखी लेकिन आप क्रिकेट नहीं देखते। मान लेते हैं कि आपने कोई नया इनिशिएटिव किसी बैंकिंग सर्विसेज के बारे में सुना, तो आप उस बैंकिंग सर्विसेज को अवेल भी कर सकते हैं। या आपने कोई भी न्यूज़ सुनी लेकिन आप उसे डेली लाइफ में यूज़ नहीं कर रहे हैं, मतलब कहने का ये है कि आप अपने आसपास के लोगों से उस बारे में डिस्कशन कर सकते हैं, डेली लाइफ में उसे यूज़ कर सकते हैं, उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? यानी कि अगर आपने कोई भी नई ऐसी इंफॉर्मेशन गेन की तो आप उसे अपने आसपास के लोगों को बता सकते हैं, उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं। हमने देखा कि हॉकी इंडिया ने मेटावर्स, अपना खुद का मेटावर्स हॉकीवर्स लॉन्च कर दिया है, तो आप इंटरेस्टिंग वे के तौर पर आप उस हॉकीवर्स में जा सकते हैं, उसे फील कर सकते हैं। अगर आपने कोई नई बुक के बारे में पढ़ा या सुना, तो आप अगर रीडिंग हैबिट आपकी है और आप पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं तो आप उस बुक को परचेज। कहने का मतलब यह है कि आप Current Affairs इसलिए पढ़ रहे हैं या इसलिए तैयार कर रहे हैं जिससे आपको कुछ नया सीखने को मिले, आपको कुछ नया जानने को मिले और फिर आप उस नई इंफॉर्मेशन को अपनी लाइफ में भी यूज कर पाएं, लोगों को इन्फॉर्म कर पाएं। यही तो आपका रिवीजन है। जैसे कि हमने आज सुबह इस न्यूज़ के बारे में जाना कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स, यहाँ पर बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग की कैटेगरी में नाटू नाटू सॉन्ग को यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। तो ये बात आप तीन चार लोगों को बता सकते हैं, अरे आपको पता है कि भारतीय, पहली भारतीय फिल्म यहाँ पर बनी है आर आर आर, जिसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। तो जब आप ये चीज़ दो तीन लोगों को बताएंगे, अपनी डेली लाइफ में यूज़ करेंगे, तो वो चीज़ ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएगी। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि इंसान जागरूक रहता है, अवेयर रहता है, देश दुनिया में क्या चल रहा है उसे अपनी लाइफ में भी इंप्लीमेंट कर पाएंगे, लाइफ का हिस्सा भी बना पाएंगे। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। फिर Current Affairs आपको बोझ नजर नहीं आएगी, Current Affairs आपके लिए परेशानी का सबब नहीं बनेगी। डेली लाइफ में उसे यूज़ कीजिए, उसका इस्तेमाल कीजिए, लोगों को अवेयर कीजिए और जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उसे अपने जीवन में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं Current Affairs पढ़ने के दौरान। Current Affairs रिवीजन की अगर मैं बात करूं तो ये एक ऐसी चीज़ नहीं है कि हम ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम देने जा रहे हों और हम दो रात पहले पढ़ना शुरू करें और एग्ज़ाम में अच्छा प्रदर्शन कर लें, नहीं। Current Affairs की प्रिपरेशन के दौरान एक अनुशासन की ज़रूरत है। अगर मैं बात यहाँ पर करूँ कि आपको Last Six Months की Current Affairs का पूरा रिवीजन करना है, जिसमें सबसे पहले लास्ट मंथ और फिर लास्ट थ्री मंथ, इन पर सबसे ज़्यादा फोकस है, तो आप एक स्केड्यूल बना सकते हैं और स्केड्यूल के हिसाब से आपको कब कितना रिवीजन करना है, कितने मंथ का रिवीजन करना है, किस टॉपिक का रिवीजन करना है, वो बनाइए, एक स्टडी टेबल बनाइए और अनुशासन के साथ आप उसे फॉलो कीजिए। बिना डिसिप्लिन अगर मैं बात करूं कि कितना भी बड़ा एग्जाम हो या छोटा एग्जाम हो, थोड़ा मुश्किलात होगी। तो बेसिकली अगर आपने एक बार स्टडी प्लान बना लिया है तो फिर आप उसे स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिए। बात समझ में आ रही है? तो अनुशासन को अपने जीवन से मत हटाइए, ये बहुत ज़रूरी है। सब कुछ करने के बावजूद भी अगर आपकी प्रिपरेशन में कॉन्टिन्यूएंसी नहीं है या आप कंटिन्यू प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो, दो दिन पढ़ लिया, लगातार दो दिन आपने चार चार घंटे Current Affairs का रिवीजन किया, फिर तीन दिन आपने Current Affairs का रिवीजन किया ही नहीं, तो ये जो कंसिस्टेंसी आपने मेंटेन नहीं करी है ये गलत चीज़ है। आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन यहाँ पर करनी है, ठीक है, ये आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया कि आपको कितने महीने की Current Affairs को कवर करना है, सबसे पहला फोकस कहाँ होना चाहिए, सबसे पहले क्या कवर करना है और किन टॉपिक्स को कवर करना है और किस तरीके से कवर करना है। अनुशासन के साथ जो भी आपने टाइम टेबल बनाया Current Affairs रिवीजन के लिए उसको फॉलो करना है। डेफिनेटली इससे आपको हेल्प मिलेगी आगे आने वाले एग्जाम में और डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी Embibe की एप्लीकेशन पर भी, जहां पर आप ई बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं, क्विज वगैरह की प्रैक्टिस कर सकते हैं और बहुत कुछ जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है वो आप यहां पर कर पाएंगे। Telegram Channel के साथ कनेक्ट कीजिएगा ताकि इसी तरह के और वीडियोस और लेटेस्ट अपडेट्स से आप यहां पर जुड़े रहें। आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, मिलते हैं फिर आपसे। Thank you everyone.
Keep imbibing. We believe in you.